Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा six lines and angles exercise 6.3 sum number first करेंगे हम। This is a triangles और हमारे ट्रायंगल्स के अंदर थ्री एंगल्स दिए हुए। फाइंड द अननोन इंटीरियर, मतलब अंदर वाले जो हमारे पास अननोन एंगल है उसकी वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है। अब देखिए ये हमारे पास ट्रायंगल है और ट्रायंगल के तीनों एंगल्स हैं हमारे पास। तो हमारे पास पुलिस जो प्रॉपर्टी क्या होती है, सम ऑफ इंटीरियर एंगल किसके, ऑफ ट्रायंगल। ट्रायंगल को हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि जो ट्रायंगल के अंदर के एंगल हैं उनका सम सबका क्या होता है, 180 डिग्री। अब हमारे पास इन सब का सम करेंगे, हमारे पास x प्लस में 50 प्लस 60 इक्वल टू सभी के सभी क्या मिलेंगे, होंगे 180। अब यहाँ से हमारे पास जो फोर्थ चैप्टर में हमने किया कि जो x यानी इक्वेशन बन गई है, इक्वेशन में हमने वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। पहले इन दोनों को प्लस करेंगे, x प्लस में 50 और 60 110 इक्वल टू 180। x की वैल्यू फाइंड आउट करनी तो 110 को यहाँ से मूव करेंगे लेफ्ट से राइट की तरफ, x की value x as it is 180 आपका एज इट इज, 110 यहाँ प्लस का है, इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, माइनस करोगे तो 70 डिग्री। तो हमारे पास जो अननोन एंगल है इज 70 डिग्री। सेम एज इसके अंदर हमारे पास sum of interior angle of triangle is 180। तीनों एंगल्स का सम यानी first angle plus second angle plus third angle, तीनों मिलाकर हमारे पास क्या हुए 180 डिग्री। 1 2 3 वेरिएबल सेम हो तो हम ऐड कर सकते हैं। Three x equal to one eighty, x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, x को हम एज इट इज रखेंगे, 180 एज इट इज, 3 यहाँ पर मल्टीप्लाई में है, जब मूव करोगे इधर यहाँ मल्टीप्लाई में तो इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। यहाँ इसको हम डिवाइड करेंगे, थ्री सिक्स जा एटीन जीरो, यानी जो x की वैल्यू हमारे पास क्या होगी 60 डिग्री, 60 60 60, जहाँ सभी एंगल्स इक्वल है तो आपकी वो क्या हुई इक्विलेटरल ट्रायंगल। अब थर्ड पार्ट में sum of the angle same हमारे पास प्रॉपर्टी है, sum of angles of triangle, triangles के सभी एंगल का सम हमारे पास क्या होता है 180। ये आपकी लैंग्वेज में, मैथमेटिकल लैंग्वेज में लिख सकते हैं कि जो first angle plus second angle plus जो ये बॉक्स है वो रिप्रेजेंट करता है कि एंगल हमारे पास क्या है 90 डिग्री का। ये हमेशा परपेंडिकुलर को शो करता है और इसकी वैल्यू होती है 90 डिग्री।
तीनों मिलाकर हमारे पास हुए 180 डिग्री। अब इन दोनों का वेरिएबल सेम है, इनको ऐड कर सकते हैं टू एक्स और वन एक्स, थ्री एक्स। नाइन्टी को यहाँ से मूव करेंगे लेफ्ट से राइट की तरफ, one eighty as it is, यहाँ नाइन्टी प्लस इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा। Three x equal to one eighty में से नाइन्टी गए तो नाइन्टी, जो एक्स की वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे, एक्स इक्वल टू नाइन्टी हमारा ऑलरेडी यहाँ पे है, थ्री को मूव करेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई में, इधर आएगा तो आपका डिवाइड में हो जाएगा। थ्री से डिवाइड करोगे थ्री थ्री ज़ा नाइन और जीरो, यानी जो एक्स की वैल्यू हमारे पास थर्टी हुई, जो एक एंगल हमारे पास थर्टी डिग्री हुआ, और दूसरा एंगल क्या होगा टू एक्स, यानी एक्स की मल्टीप्लाई में टू को थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे sixty degree. This is question number first. Question number second, जो हमने फोर्थ चैप्टर में, फिफ्थ में, सिक्स पॉइंट टू में जो भी प्रॉपर्टी हमने सीखी उन सब की एप्लीकेशन इसके अंदर होगी। जैसे हमारे पास सिक्स पॉइंट टू में हमने किया था कि जो बाहर एंगल है, एक्सटीरियर एंगल किसके इक्वल होगा, sum of the interior angle. यानी सबसे पहले हम एक्सटीरियर, एक्सटीरियर एंगल किसके इक्वल होता है, जो बाहर वाला एंगल है वो होता है, ये इसका एडजस्ट एंगल है, साथ वाला एंगल है, उसके सामने दोनों एंगल्स के सम के इक्वल, यानी एक्स प्लस में फिफ्टी डिग्री दोनों के प्लस के इक्वल होगा। लेकिन एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू क्या दी है, वन ट्वेंटी डिग्री, तो इक्वल टू में हम वन ट्वेंटी रखेंगे। यहाँ से हमने एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी, x as it is, one twenty as it is, fifty को मूव करेंगे यहाँ से प्लस इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास हुई सेवेंटी डिग्री, ये हमारे पास सेवेंटी आ गया। अब y की वैल्यू हम लीनियर पेयर की हेल्प से भी निकाल सकते हैं। देखो ये हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन के ऊपर ये कंप्लीट जो हमारे पास हाफ सर्कल बना हुआ है ये होता है वन एटी का, यानी y प्लस वन ट्वेंटी दोनों को मिलाकर हमारी एक स्ट्रेट लाइन बनती है। तो स्ट्रेट लाइन पे एंगल होता है हमारे पास वन एटी डिग्री। हम ब्रैकेट में लिखेंगे कि ये है लीनियर पेयर एक लाइन को शो करता है। यहाँ से y की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, y को एज इट इज रखेंगे, वन ट्वेंटी को मूव करेंगे लेफ्ट से राइट की तरफ, वन एटी ऑलरेडी है, प्लस का वन ट्वेंटी या इधर जा-, इधर जाएगा तो माइनस का वन ट्वेंटी, यहाँ से हमारे पास सिक्सटी, एक्स और वाई दोनों की वैल्यू हमारे पास हो गई, तो ये हमारे पास seventy and sixty degree. Question number second part में भी ऑब्जर्व करेंगे हम।
हमने फिफ्थ चैप्टर में किया था कि जब हमारे पास टू लाइन क्रॉस करती है तो वर्टिकली अपोजिट एंगल बनते हैं and vertically opposite angle are always equal. यहाँ से जो यानी ये 80 डिग्री है तो ये भी आपका 80 डिग्री ही होगा। सबसे पहले y की वैल्यू हो गई हमारे पास, y is equal to 80 degree. Reason लिखेंगे वर्टिकली अपोजिट है ये, वर्टिकली अपोजिट एंगल हमेशा इक्वल होते हैं। अब हमारे पास ये ट्रायंगल के अंदर के एंगल हैं, यानी सबसे पहले x, y की वैल्यू हमारे पास 80 और तीसरा एंगल हमारे पास 50, तीनों एंगल्स मिलाकर हमारे पास क्या होंगे 180 डिग्री, क्योंकि sum of the angles of triangle equal to 180। यहाँ से इन दोनों को मिलाएंगे, x plus में 130 डिग्री इक्वल टू 180। यहाँ से हम x की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, 180 एज इट इज, 130 प्लस का है, यहाँ से मूव करेंगे दूसरी साइड लेके जाएंगे, 130 माइनस में हो जाएगा। यहाँ से वैल्यू आएगी 180 में से माइनस 130, 50 डिग्री, यानी जो x की वैल्यू हमारे पास, x हमारे पास 50 डिग्री और y की वैल्यू हमारे पास 80 degree. This is your answer. Same as fourth part, fifth part के अंदर वर्टिकली अपोजिट, y की वैल्यू यहाँ से होगी हमारे पास 90 डिग्री, क्योंकि रीजन देंगे हम ये वर्टिकली अपोजिट है, लाइन क्रॉस करें और इसमें आप वैल्यू बनाएंगे। देखो एंगल है, ट्रायंगल है, ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम होता है हमारे पास 180, यानी first angle x, second angle x और थर्ड एंगल y है, y की वैल्यू हमारे पास 90 है, उसकी वैल्यू पुट करेंगे इक्वल टू, तीनों मिलाकर हमारे पास हुए 180 डिग्री। दोनों के वेरिएबल सेम हैं, टू एक्स नाइन्टी को आप इधर लेके जाओगे 180, यहाँ प्लस का इधर जाके माइनस का हो जाएगा, तो हमारे पास इक्वेशन बनी two x equal to ninety. X की वैल्यू फाइंड आउट करनी, एक्स को एज इट इज रखेंगे, 90 आपका एज इट इज, 2 यहाँ मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा तो आपका डिवाइड में हो जाएगा, और 2 से डिवाइड करेंगे तो आपका 45, यानी x की वैल्यू हमारे पास 45 डिग्री और y की वैल्यू हमारे पास 90 degree. This is your answer. Third part को ऑब्जर्व करते हैं। थर्ड पार्ट के अंदर क्या है, सबसे पहले हम जो एक्सटीरियर एंगल है, हमने 6.2 में फर्स्ट क्वेश्चन ही किया था या second question, exterior angles. Exterior angle क्या होता है हमारे पास, sum of the interior opposite angle, उसके एडजस्ट एंगल को छोड़कर सामने वाले दोनों एंगल्स के सम के बराबर। यानी जहां पे x की वैल्यू क्या आएगी, x की वैल्यू एक्सटीरियर एंगल है, किसके इक्वल होगा, sum of interior opposite angle, यानी 50 प्लस 60 इक्वल टू 110।
अब हमारे पास ये हो गया 110। या तो आप लीनियर पेयर की हेल्प से, क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन बनती है, यहाँ से आप y की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो, या हम ये हमारी ट्रायंगल बनी हुई है, ट्रायंगल के तीनों एंगल यानी y plus 60 plus 50 sum of the interior angles, angle triangle के तीनों एंगल्स का सम हमारे पास क्या होगा 180 डिग्री। यहाँ से इन दोनों को ऐड करोगे आप प्लस में 110 इक्वल टू 180। Y की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, 180 आपका y as it is equal as it is 180 as it is. यहाँ पे आपका प्लस में है, इधर जाएगा तो माइनस में, 180 में से 110 गए तो 70 डिग्री, यानी आपके पास x is equal to 110 और y is equal to 70 degree. इन दोनों को ऐड करके रीचेक कर सकते हो आप, दोनों की वैल्यू 180। ये देखो आपकी 180 क्या है, एक लीनियर पेयर है। This is your answer. Last sum देखेंगे। लास्ट सम में देखो ये हमारे पास सबसे पहले यहाँ पे क्रॉस बना हुआ, ये x तो ये भी वैल्यू x हुई, वर्टिकली अपोजिट है। ये x है तो इसकी वैल्यू भी हमारे पास x हुई क्योंकि ये वर्टिकली अपोजिट है और vertically opposite angle are always equal. यहाँ से y की वैल्यू, y की वैल्यू क्या होगी, अब y की वैल्यू इसकी वैल्यू जैसी होगी, यानी y की वैल्यू हमारे पास x हुई क्योंकि वर्टिकली अपोजिट है। अब हमने वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ट्रायंगल की हेल्प से निकालेंगे। हमारी ट्रायंगल है, ट्रायंगल के तीनों एंगल एक्स प्लस में x प्लस में y, तीनों एंगल्स मिलाकर क्या होते हैं 180 डिग्री। यहाँ पे x, ये भी x और y की वैल्यू क्या फाइंड आउट की थी हमने, x डिग, तो यहाँ से 180 वैल्यू पुट कर दी। अब तीनों x हैं, वेरिएबल सेम है, वेरिएबल सेम तो हम ऐड कर सकते हैं, 1 2 3, three x is equal to 180। X की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, x as it is, 180 as it is, 3 को मूव करेंगे, यहाँ पे मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। अब इसको कट करेंगे, थ्री सिक्स जा एटीन और जीरो की जीरो, यानी जो x की वैल्यू आई हमारी 60 डिग्री, 60, 60 और 60। This is a equilateral triangle. Dear students, if you like our video then like and share the video. Thank you.